नमस्कार, मी अनिल जाधव, तुम्ही बघताय आपलं ॲग्रोवन. आता आपला तूर आणि कापूस हातात येऊन जवळपास एक महिना झाला, तर दुसरीकडे तूर आणि कापसाचे भाव हे सध्या दबावातच आहेत. दोन्ही हमी शेतीमालाचे भाव हे हमी भावाच्या दरम्यान आहे, पण दुसरीकडे शेतकऱ्यांचं उत्पादन मोठ्या प्रमाणात घटलं होतं, त्यामुळे शेतकऱ्यांना चांगला भावाची अपेक्षा होती, पण घटतं उडतंच. मग येणाऱ्या काळामध्ये देशात परिस्थिती काय राहू शकते, आंतरराष्ट्रीय बाजारामधून आपल्या कापूस आणि सोयाबीन बाजाराला काही आधार मिळतो का, आपलं उत्पादन घटल्याचा काही आधार पुढील काळामध्ये मिळतो का, या सगळ्याच प्रश्नांवर आज आपण चर्चा करणार आहोत. आज आपल्या सगळ्या प्रश्नांची उत्तर देण्यासाठी आज आपल्यासोबत आहेत केडिया कॅपिटलचे अजय केडिया सर. सर, आपका स्वागत है ॲग्रोवन में.
नमस्कार।
सर, पहला क्वेश्चन यही है, अभी तो मतलब सीजन के स्टार्ट में ही कॉटन और सोयाबीन के जो रेट है वो प्रेशर में है, तो ये जो कंडीशन है मार्केट की वो आने वाले कितने दिनों तक रह सकती है?
नमस्कार अनिल जी। देखिए, सबसे पहले आप समझिए कि कॉटन की अगर हम बात करते हैं तो नो डाउट पिछले 6 महीने से मार्केट एक सीमित दायरे में ट्रेड कर रहा है। चाहे हम आइस कॉटन की बात करें, चाहे डोमेस्टिक कॉटन की बात करें, प्राइसेस में कोई भी बड़ा उछाल नहीं आ पा रहा है। इसके विपरीत अगर हम देखें तो जो CII के अभी नए स्टेटमेंट्स आए हैं वहां पे भी बताया जा रहा है कि 29.5 मिलियन बेल्स या लगभग 295 के आसपास, या पहली बार हमने ऐसा देखा है कि ऑफिशियली हम 300 के नीचे का प्रोडक्शन की एक्सपेक्टेशन कर रहे हैं। पिछले साल भी हमने देखा कि रिवाइज होते होते अगर हम लास्ट फिगर भी अगर हम देखें तो 318 के आसपास का प्रोडक्शन था, बट इस बार पहली बार 300 के नीचे। बट ग्राउंड में जैसे मैं खुद नॉर्थ में ट्रेवल करके आया हूँ, गंगानगर ये बेल्ट में, तो जिस ढंग से इस बार एरिया है वो ठीक ठाक रहा है नो डाउट, लेकिन जो उतारा है या यील्ड है उसमें लिटरली बहुत पेन है। हमने पिंक बॉल वॉर्म का भी कुछ जगह पे कंसर्न देखा, क्योंकि इस बार वेदर कंडीशन जो था वो काफी अबनॉर्मल था। हमने जून में डिले मानसून देखा, जुलाई में अच्छा देखा, अगस्त पूरा सूखा पड़ गया था, सितंबर में बहुत अच्छी बारिश आई और भाव में भी हमने देखा कि डिस्पाइट ये सब कंसर्न के बाद भी भाव डाउन था। उसका मुख्य कारण था डिमांड। यार्न मार्केट में बिल्कुल भी हलचल नहीं है। इस बार दिवाली हमारे यहाँ से 10 दिन दूर है, बट कहीं पे भी हम देख रहे हैं कपड़ा बाजार में कोई हलचल नहीं है जो पिछले सालों में हुआ करता था, जिसके चलते भाव में कोई तेजी नहीं बनी है। जबकि ग्लोबल मार्केट में भी अगर हम देखें तो यूएसडी की भी जो रिसेंट रिपोर्ट आई थी जहाँ पे ग्लोबल कॉटन के प्रोडक्शन की ओवरऑल की बात करें तो वहां पे इंक्रीज हुआ है 2,10,000 बिल के आसपास का, जहाँ पे हमने ब्राजील, अर्जेंटीना, तंजानिया, यहाँ पे तो हमने देखा कि क्रॉप साइज काफी अच्छी रही थी, but US, Australia, Greece, India, यहाँ पे हमने यील्ड में फॉल भी आते हुए देखा। तो कुल मिला के मार्केट में जो साइडवे मूवमेंट जो चल रहा है वो डिमांड की वजह से चल रहा है, ना कि सप्लाई। उल्टा सप्लाई और जो कंसर्न्स है वो काफी गहराने वाले हैं। जैसे कि हमने रिसेंटली सुना भी है कि सुपर एल नीनो बनने वाला है और अगले साल सूखे के प्रभाव में इंडिया भी रहेगा, जो कहीं ना कहीं कॉटन को आगे तेजी देगा, बट टाइमिंग मार्केट में डिमांड नहीं है और एक पैसिमिज्म बना हुआ है जिसके नहीं चल रहा। ऐसे ही कुछ हाल सोयाबीन का भी है। सोयाबीन में भी हमने देखा कि रिसेंटली सोपा के जो नंबर्स आए थे इन लाइन ऑफ एक्सपेक्टेशन आए। नो डाउट पहले एक्सपेक्टेशन कुछ काफी अच्छी बड़ी बताई जा रही थी, बट अब अगर हम देखते हैं तो कहीं ना कहीं प्रोडक्शन के नंबर्स अच्छे तो हैं, बट पिछली बार के मुकाबले ऑलमोस्ट सेम ही है, 1-1.5% का ऊपर नीचे हम बोल सकते हैं, क्योंकि लास्ट लास्ट में जो बरसातें थी तो 23-24 का स्लाइटली लोअर बताया जा रहा है, जो 12.1 मिलियन मैट्रिक टन के आसपास है, जो पिछली बार के मुकाबले थोड़ा कमजोर जरूर है। बट मार्केट में एडिबल ऑयल कॉम्प्लेक्स के जो इन्फ्लेशन पे अब प्रभाव देखे तो भाव में इतनी कमी आ चुकी है जो किसी ने एक्सपेक्ट भी नहीं किया। बट एज ऑन now मुझे लगता है खाली डिमांड कंसर्न एक ऐसा कंसर्न है जो कॉटन और सोयाबीन दोनों पे दबाव रखा हुआ था, जबकि क्रॉप और आने वाला जो फ्यूचर्स है वो मुझे लगता है दोनों के लिए अच्छे रहेंगे जो अब तक खराब हुआ करते थे।
जी सर। और सर अभी हम लोगों ने देखा कि मतलब हम कॉटन की बात करें तो cotton world wide production decrease होगा ऐसा यूएसडीए का भी कहना है। उसमें जो मेजर फैक्टर करेंगे वो है चाइना और इंडिया, इन दोनों कंट्री, चाइना और अमेरिका, ये दोनों कंट्री का प्रोडक्शन इस साल लगभग 12% कम रहेगा ऐसा यूएसडीए का कहना है। तो इसका मतलब ये हो सकता है कि चाइना अपना डिमांड फुलफिल करने के लिए या तो फिर अमेरिका से ही कॉटन ज्यादा खरीदेगा या फिर दूसरी कंट्री के पास जाएगा। तो ऐसे में इंडिया को कुछ अपॉर्चुनिटी आ सकती है कि मतलब जो हमारे नेबरिंग कंट्रीज है, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है या फिर कोई कंट्रीज है, उनकी डिमांड इंडिया के पास आ सकती है।
हाँ बिल्कुल, देखिए सबसे बड़ा प्लेयर जो होता है इसमें चाइना ही होता है। और चाइना एक्चुअली देखा जाए तो इंडिया कोविड से बाहर 2021 में निकल चुका था, बाकी कंट्रीज भी निकल चुकी, लेकिन चाइना के लिए अगर हम देखें तो ये साल फरवरी मार्च में जाके कोविड के बाद चाइना पहली बार पिक्चर में आई है। लेकिन अब चाइना के साथ जो चैलेंज है वो 2-3 तरीके से है। पहला, हमने रिसेंटली देखा चाइना की जो मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी है वो काफी लो पे जा चुकी है। गवर्नमेंट कोशिश कर रही है कि इकोनॉमी पटरी पे लाए ताकि डिमांड क्रिएट हो, क्योंकि चाइनीज न्यू ईयर फरवरी में है। हाँ, आपने बिल्कुल बताया कि चाइना में जो स्टॉक पोजीशन इस वक्त है वो काफी लिमिटेड है, क्योंकि पिछले 2-3 सालों में वहां पे प्रोडक्शन में भी हैम्पर हुआ है और चाइना के जो स्टेट रिजर्व्स हुआ करते हैं वो भी डिप्लीट लेवल्स पे बने हुए हैं। तो उम्मीद तो जरूर है कि चाइना की तरफ से बाइंग आएगी तो वो डेफिनेटली यूएस को पहले बेनिफिट मिलेगी, क्योंकि अगर आपको ध्यान हो तो 18-19 के अंदर एक ट्रेड वॉर के तौर पे यूएस और चाइना में चल रहा था, जिसके तहत काफी agri commodity China has to purchase from US। तो मुझे लगता है उसका भी अगर बेनिफिट इंटरनेशनल कॉटन को मिलता है, आपने देखा होगा पिछले साल हमने 70 सेंट का लेवल छुआ था और ये साल में हाई में हमने 90 सेंट छुआ, तो कुल मिला के 20 सेंट में हमने लगभग एक साल पूरा निकाल चुके हैं। मुझे लगता है चाइनीज न्यू ईयर फरवरी में, उसके चलते अगर चाइना की रीस्टॉकिंग आती है तो उसका बेनिफिट इंटरनेशनल यूएस कॉटन को जरूर मिलेगा, जो 90 सेंट के ऊपर जाने पे हम 110 सेंट तक का भी लेवल देख पाएंगे जनवरी तक। डोमेस्टिक मार्केट में हमने हलचल थोड़ी बहुत स्टार्ट की, बट अभी भी पैरिटी के हिसाब से अगर देखा जाए तो एक्सपोर्ट ज्यादा अच्छा दिख नहीं रहा है। बट हाँ, जो बांग्लादेश में हमने फॉरेक्स करेंसी का कंसर्न्स देखा था 6 महीने पहले, वो कुछ हद तक अब कम हुआ। और जैसे कि हम जानते हैं कि दुनिया के सबसे ज्यादा जो कॉटन के उत्पादक है या फिर हम प्रोडक्शंस की बात करें नॉट फसल के पॉइंट ऑफ व्यू से, टेक्सटाइल के यार्न के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो बांग्लादेश सबसे बड़ा मार्केट है। तो इस वक्त जो कंसर्न्स बना था वो थोड़े हद तक कम हुआ है। पाकिस्तान में भी हमने देखा कुछ कंसर्न्स बने हुए हैं। तो कुल मिला के एज ऑफ now India की जो नेबरिंग कंट्रीज है उनकी भी कोई बाइंग एक्टिविटी स्टार्ट नहीं हुई है, बट मान के चल रहे हैं कि नवंबर एंड तक इनकी एक्टिविटी भी स्टार्ट होगी, जिसकी वजह से इंडियन मार्केट को भी बूस्ट मिलता हुआ दिखाई देगा। साथ में डोमेस्टिक मार्केट पे भी हमने देखा इस बार फेस्टिव में CAIT की रिपोर्ट आई है जहां पे 35 लाख शादियां बताया जा रहा है। नो डाउट अभी हम काफी क्लोज है उसके, बट जनरली ऐसे टाइम पे हम देखते हैं कि यार्न मार्केट में भी डिमांड निकलती है, उसका एक सेंटिमेंटल इंपैक्ट इंडियन मार्केट को जरूर मिलता हुआ दिखाई देगा।
जी सर, अभी सर कॉटन की अगर हम लोग बात करें तो अभी जो ये कॉटन इंडस्ट्री के कुछ जाने माने दिग्गज लोग हैं, तो उनका कहना है कि इंडिया में कॉटन का प्रोडक्शन और कॉटन का कंजम्पशन, इसका जो फिगर रहता है तो उसका मतलब एक्यूरेसी इतनी ज्यादा नहीं रहती। अगर हम लोग बात करें पिछले साल की तो CAI का मतलब कॉटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया के जो भी एस्टिमेट्स आए थे तो उसके ऊपर बहुत ज्यादा मतलब टीका टिप्पणी हुई थी, क्योंकि शुरुआत में उन्होंने बोला था कि एकदम हाई प्रोडक्शन है, मई में आते आते उन्होंने एकदम मतलब 298, 99 के दरमियान लाके रखा और बाद में बोला कि नहीं भाई प्रोडक्शन बढ़ चुका है, मतलब 3195 मतलब 319 के आसपास लेके गए। तो इस कंडीशन में मतलब हम लोग कैसे देखें, कैसे एस्टिमेट बढ़ा करेंगे, या फिर हम लोग यूएसडी के ऊपर ही निर्भर रहे या फिर कुछ कर सके, क्या मतलब इस कंडीशन में क्या कर सकते हैं?
Be positive. देखिए एक चीज आप समझिए कि जो बाकी देशों के मुकाबले अगर हम देखें तो इंडिया का डेमोग्राफिक बहुत बड़ा है।
जी
हाँ, कुछ एडवांस कंट्रीज है जिन्होंने ऑलरेडी ये चीजों को अचीव की है और यूएसडी भी पूरी कोशिश है, बट ऐसा जरूरी नहीं है कि जो CIA बोल रही है तो हमारे डेटा बिल्कुल ही खराब है, जबकि यूएसडी बहुत बढ़िया देते हैं, इनके भी रिविजन्स होते हैं। देखिए इंडिया का जो डिपेंडेंसी हमारे रूरल इंडिया की ज्यादा है। यहाँ पे आज भी आप देखोगे डेटा गैदर करना, कंपाइल करना, ये बहुत डिफिकल्ट है और इंडिया का ज्योग्राफिकल एरिया भी बहुत बड़ा है। तो really we should appreciate CAI कि वो हरदम अच्छी से अच्छी कोशिश करती है अपने सारे मेंबर्स को इकट्ठा करके अच्छी से अच्छी रिपोर्ट लाने की, बट डेफिनेटली उसमें कुछ कम ज्यादा जरूर होता है। बट इंडिया एक इवॉल्विंग नेचर में है, क्योंकि पहले हम देखते थे ऐसे डेटा ही नहीं आते थे, बट पिछले 5-7 सालों में जो एक्शंस लिए गए एसोसिएशन के द्वारा, गवर्नमेंट के द्वारा, जिसके चलते एटलीस्ट हमें मिल रहा है। नो डाउट वेरिएशन बहुत ज्यादा है, बट आप भी समझिए कि चीजें काफी इवॉल्व हो रही है। जैसे कुछ जगह पे हमने तेलंगाना में देखा कि ज्यादा करके हम देखते हैं कि 3 पॉडिंग होती है, अक्टूबर में, दिसंबर में, मार्च में, जिसको हम समर बोलते हैं। लेकिन अब हमने कुछ एरियाज में देखा है कि सिंगल पॉडिंग के बाद फार्मर फसल को निकाल के दूसरे क्रॉप पे शिफ्ट भी हो जाता है। अब ये चीजें हम ट्रेडिशनली देखें तो नहीं होना चाहिए था, बट आज हो रहा है प्राइसिंग की वजह से। आज जैसे राइडे की बात करें, नॉर्थ में काफी हमने शिफ्टिंग होते हुए देखी है, अदर क्रॉप्स पे भी होते हुए। तो देखिए ये एक सेंटिमेंटल चीजें हैं, फार्मर पे भी काफी डिपेंडेंसी होती है। तो ये हमारा या फार्मर का, ट्रेडर का ये इंपॉर्टेंस है कि सही आंकड़े अगर हम टाइम टू टाइम एसोसिएशन को पहुंचाएंगे तो एसोसिएशन भी उसको इकट्ठा करके प्रोसेस करके टाइम पे दे पाएगा। तो I think India एक डेमोक्रेटिकली बहुत बड़ा कंट्री है और ये चीजों में होता है। But no doubt as a व्यापार हम भी आस लगा के बैठे हैं कि अगर एसोसिएशन से अच्छे नंबर आएंगे या प्रॉपर नंबर आएंगे तो डिसीजन के लिए चाहे फार्मर हो, चाहे ट्रेडर हो, चाहे कॉर्पोरेट्स हो, सभी को बेनिफिट मिले। बट कोशिश जरूर जारी है। बट नंबर्स की बात करें तो डेफिनेटली क्योंकि पिछले 2-3 साल में 3-4 चीजें चेंजेस हुई। एक तो वेदर पैटर्न, हम पिछले साल ला नीनो में थे, इस बार एल नीनो में है। Then white fly attack या पिंक बॉग, ये भी हमने काफी इंपैक्ट होते हुए देखा। तीसरा अगर हम देखें तो यील्ड में और फार्मर का जो सेंटिमेंट, जैसे पिछले साल अक्टूबर में अगर आपने देखा हो सीजन स्टार्ट तो अच्छा हुआ, बट उसके बाद फार्मर ने अराइवल मार्केट में लेके ही नहीं आए। तो ये जो चीजें बहुत डिफिकल्ट होता है जज करना कोई भी एसोसिएशन के लिए भी। बट मुझे लगता है इस बार भी ऐसा ही सीन दिखाई दे रहा है क्योंकि फार्मर की एक्सपेक्टेशन है कि हमें अच्छे भाव मिले और ये वाजिब भी है। बट कहीं ना कहीं भाव में जिस ढंग से हमने 6 महीनों में या साल भर में एक स्टेबिलिटी और डाउनसाइड देखा है, तो I think इस बार भी अराइवल्स में थोड़ी कमी आती हुई दिखाई देगी और कुल मिला के भाव को एक अच्छा सपोर्ट मिलना चाहिए।
जी सर। सर थोड़ा सा सोयाबीन की तरफ जाते हैं। इस साल ब्राजील का जो प्रोडक्शन है वो मतलब रिकॉर्ड हाई की तरफ जा रहा है, मतलब 1650 ऐसे आंकड़े आगे आ रहे हैं। उसके बाद में अर्जेंटीना का प्रोडक्शन भी बढ़ने की संभावना है, क्योंकि वहाँ पे बारिश और सब चीजें अच्छी से अभी तक दिख रही है कुछ कुछ एरिया में। तो पूरा लगभग इंटरनेशनल Soybean Market का एक सिनेरियो कैसा रह सकता है?
देखिए, जो रिसेंटली यूएसडीए की रिपोर्ट आई है वहां पे बताया जा रहा है ग्लोबल <clears throat> soybean 23-24 में एक्सपोर्ट्स थोड़े कम है, because already हम जानते हैं कि एक रिसेशन का माहौल बना हुआ है सभी कंट्रीज में। साथ में जो युद्ध वाली स्थिति बनी है उसकी वजह से भी ठीक है, मिडिल ईस्ट में है, बट उसका इम्पैक्ट हम यूरोप में, यूएस में, सभी कंट्रीज में देख रहे हैं। वहीं अगर हम ग्लोबल सोयाबीन के एंडिंग स्टॉक की बात करें तो उसमें कमी आई है 3.6 मिलियन टन की, क्योंकि लोअर स्टॉक बताया जा रहा है चाइना, ब्राजील और इंडिया में। इंडिया में भी हमने देखा है कि अच्छा था, बट ओवरऑल मुझे लगता है कि बैलेंस्ड है इस वक्त। 2 साल पहले हमने देखा था कच्चे तेल में जो तेजी आई थी उसका इम्पैक्ट हमने पाम ऑयल में आते हुए देखा, पाम ऑयल का इम्पैक्ट हमने रिफाइन में और कैस्केडिंग सभी ऑयल पे आते हुए देखा। अब कहीं ना कहीं कच्चा तेल एक स्टेबिलिटी लेवल पे पहुंचा हुआ है 80-85 डॉलर के बीच में, पहला चीज। दूसरा, 2 साल पहले हमने सप्लाई डिस्टर्बेंस देखा था, कंटेनर्स नहीं मिल रहे हैं। सेकेंडली, वॉर के चलते पिछले साल भी डिस्टर्बेंस था रूट, तो वो एलिवेटेड लेवल्स पे भाव था, बट अब जाके सप्लाई अच्छी है, पर्याप्त सप्लाई है मार्केट में, और कच्चा तेल भी नीचे जो पाम को सपोर्ट मिल रहा था उसकी वजह से वो नहीं मिल पा रहा है। बायोफ्यूल का जो हम बात करते हैं, जिसकी वजह से 3500-3600 की रेंज में भी आता हुआ दिखाई दिया। तो मुझे लगता है जैसे लास्ट इंटरव्यू में मैंने कहा भी था कि मेरे को कोई तेजी लगती नहीं है, बट अब मुझे लगता है ना मुझे कोई मंदी दिखती है ना कोई तेजी दिखती है, because आप ये देखिए गवर्नमेंट सभी कंट्रीज में ऑलमोस्ट अगले एक साल में इलेक्शन है, जैसे यूएस में हम देखें 2024 में नवंबर में इलेक्शन है, इंडिया में इलेक्शन है, लगभग 90 कंट्रीज में इलेक्शन है। इन्फ्लेशन सबसे बड़ी चिंता होती है और ऑयल कॉम्प्लेक्स एक ऐसा है जो आम आदमी के साथ जुड़ा हुआ रहता है। तो मुझे लगता है भाव में फंडामेंटल अब धीरे धीरे पॉजिटिव हो रहे हैं, बट एक्स्ट्राऑर्डिनरी बड़ी तेजी नहीं बनेगी। क्यों? क्योंकि इन्फ्लेशन कंसर्न है, सभी गवर्नमेंट को चिंता करते हुए दिखाई देगी। तो मुझे लगता है कि जो पिछले महीने तक हमने लो देखा है, चाहे डोमेस्टिक मार्केट में हम देखें तो <clears throat> 4500 या 4500 के नीचे जो भाव आते हुए देखा, वो मुझे लगता है ये सीजन का लो बन चुका है। एंड धीरे धीरे मार्केट में स्टेबिलिटी रहेगी, कोई बड़ी तेजी नहीं बोल रहा हूँ कि यहाँ से भाव वापस 8000 हो जाएगा, बट मुझे लगता है कि 53, 54 के जोन में हम जल्द सोयाबीन को आते हुए देखेंगे। कुल मिला के स्लो एंड स्टेडीली डिमांड धीरे धीरे इंप्रूव होगी जो सोयाबीन के भाव को सपोर्ट करेगा।
जी सर। सर, हम लोग देख रहे हैं कि मतलब गवर्नमेंट ने जो अपना एडिबल ऑयल इंपोर्ट ड्यूटी था वो धीरे धीरे पिछले एक साल में कम करके मतलब 5.5% तक अभी लाके रख दिया है। तो आने वाले दिनों में अभी अगर हम लोग पिछला कुछ हिस्ट्री भी देखें तो एडिबल ऑयल का जो इम्पोर्ट है वो मतलब रिकॉर्ड हाई हो चुका है। अभी मुझे लगता है शायद अक्टूबर में थोड़ी सी गिरावट आई है, लेकिन स्टॉक बड़े बहुत ज़्यादा है। तो इसका इम्पैक्ट हमारा सोयाबीन है जो भी ऑयल सीड्स है तो उसके ऊपर कितने दिनों तक रह सकता है? अभी आपने बताया कि आने वाले दिनों में सोया थोड़ा सा सुधार सकता है, लेकिन जो इम्पैक्ट रहता है कि इम्पोर्ट का वो कितने दिनों तक दिखाई दे सकता है?
देखिए, इंपोर्ट इंडिया वैसे भी हमेशा इंपोर्ट ही करती है, हम लोग पूरी एडिबल में डिपेंडेंट है। और अभी जैसे मैं थोड़ी देर पहले बताया भी है, 35 लाख शादी, CAIT की रिपोर्ट है ये, 35 लाख शादी है। और आप जानते हैं कि शादी में तेल की खपत, बेसन की खपत, इन सब की बढ़ती है। तो वैसे भी अगर हम देखा जाए तो Q4 और Q1 ये हमारे सबसे इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इसमें फेस्टिव सीजन बहुत ज्यादा होते हैं। तो एक तरफ आप देखोगे होरेका इंडस्ट्री में डिमांड भरपूर है। हाँ, बोलने के लिए हम लोग बोलते हैं कि अरे रिसेशन का फियर है, लेकिन अनिल जी आप ये देखिए, कल शनिवार और परसों रविवार और बाद में दिवाली है। आप हिम्मत है, आप कोई भी रेस्टोरेंट में चले जाइए, 1 घंटे से ज्यादा की वेटिंग आपको मिलेगी। तो ये दर्शाता है कि हमारे यहाँ पे कंजम्पशन अपने पीक पे है अभी। तो मुझे लगता है जो इंपोर्ट्स गवर्नमेंट ने एक्शंस लिए थे या ड्यूटी पे कट किए थे, वो इसी चीज को देखते हुए किया था कि महंगाई का पिंच नहीं लगे। नो डाउट पूरे महंगाई के अगर हम आंकड़े की बात करें, उसमें एडिबल ऑयल ने नेगेटिव कंट्रीब्यूट किया है, मतलब जो इन्फ्लेशन बढ़ रहा है उसको कम करने की पूरी कोशिश की है। बट ओवरऑल मुझे इसलिए स्टेबिलिटी लग रही है, जो गिरावट मैं पहले देख रहा था वो अब नहीं है मार्केट में। स्लोली एंड स्टेडीली प्राइसेस को सपोर्ट मिलेगा डिमांड को देखते हुए भी, और जो सप्लाई कंसर्न्स है वो अब निकल चुके हैं पूरे, बट कहीं पे भी ऐसा थ्रेट नहीं दिख रहा मुझे। तो I think prices में साइडवे टू पॉजिटिव रहेगा जनवरी तक, और जैसे जैसे डोमेस्टिक मार्केट में डिमांड फेस्टिव सीजन है, ये भाव को एलिवेटेड लेवल्स पे रखेगा। चाहे हम सोयाबीन की बात करें, मस्टर्ड की बात करें, पूरे एडिबल ऑयल कॉम्प्लेक्स में मुझे ऐसा नहीं लगता कि अब यहाँ से कोई बड़ा फॉल दिखेगा, पॉजिटिव रहेगा। हाँ, डबल डिजिट गेन्स तो नहीं है, बट हम 7 से 8% का बेयर मिनिमम तेजी प्राइसेस में आते हुए देख पाएंगे।
जी सर। सर लास्ट सवाल है ये, और हम फार्मर लोगों को यही मतलब जानने की इसीलिए हम आपके पास आते हैं कि आने वाले दिनों में कॉटन और सोया में हम लोग कितनी बढ़ोतरी देख सकते हैं और हम फार्मर लोगों को क्या डिसीजन लेना चाहिए?
देखिए अनिल जी, जो मैं पिछले 3-4 साल से कह रहा हूँ, कमोडिटी की सुपर साइकिल है। अरे सर आप सुपर साइकिल बोल रहे हैं बट भाव गिरता है। देखिए आज आप देखिए कॉटन अगर MCX की बात करें, हम 58,000 पे खड़े हैं सर। मार्केट में एक साल से तेजी, अरे सर आप 3 साल पहले का भाव देखिए, जहां 12, 15, 18,000 पे हम खड़े थे, ठीक है, हमने ऊपर में बहुत अच्छे भाव भी देखे। अब जाके जैसे 10 माले की बिल्डिंग है तो 5 माला चढ़ने के बाद हम सांस लेते हैं, फिर तेजी वापस आती है। तो मान के चलिए इस बार एल नीनो का इम्पैक्ट हमने देखा, अगले साल सुपर एल नीनो है, ड्रॉट कंडीशन बनना है, तो भाव तो तेज होंगे। हाँ, लेकिन गवर्नमेंट के लिए विडंबना ये भी है कि गवर्नमेंट को बैलेंस करके चलना है, क्योंकि अगर आम आदमी के लिए चीजें महंगी होगी तो इकोनॉमी के लिए भी अच्छी नहीं है। तो गवर्नमेंट इसको बैलेंसिंग एक्ट करके काम करती है। बट फिर भी मुझे अगर ओवरऑल एग्री कमोडिटी के फ्यूचर्स की अगर बात करें तो अगला एक साल तक मुझे लगता है कि कॉटन और एडिबल ऑयल कॉम्प्लेक्स ये दोनों पिछड़े हुए हैं, पिछले एक साल से इनमें बड़ी तेजी नहीं आई, अच्छा मौका इनमें बनेगा। अब प्राइस आउटलुक की अगर हम बात करते हैं, मेरा पर्सनली वैसे कोई पोजीशन नहीं है एज ए डिस्क्लेमर, बट अगर हम ओवरऑल फंडामेंटल को देखते हुए, टेक्निकल को देखते हुए अगर मैं बात करूं जी, तो मुझे लगता है पहले आइस कॉटन की बात कर लेते हैं। पिछले साल हमने 70 सेंट का लो देखा, 90 सेंट का हाई हमने अगस्त में आते हुए देखा। मार्केट अभी कंसोलिडेशन जोन में, खाली जो एक नेगेटिव पॉइंट बना हुआ है वो डिमांड को लेकर बना हुआ है कि ग्लोबल मार्केट में डिमांड एज ऑफ now नहीं है, बट सेंट्रल बैंक जिस ढंग से कोशिश कर रही है, हमने Bank of England, ECB, Fed, China, ये सब सारे central bank, in fact RBI भी कोशिश कर रही है कि इकोनॉमी को पटरी पे लाया जाए और इन्फ्लेशन को कम किया जाए। बट मुझे लगता है कि कॉटन आइस पे 90 सेंट का लेवल हम मिड एंड ऑफ नवंबर तक देखेंगे और जनवरी तक मुझे लगता है ये स्पाइक मार के वापस 105, 110 सेंट तक का लेवल दिखा देगा, क्योंकि चाइना का स्टेट रिजर्व जो है वो पूरा खाली पड़ा हुआ है, चाइना की डिमांड भरपूर रहनी है, रमजान की भी डिमांड मार्च की है, हमारे भी डिमांड है, तो कुल मिला के मेरे को कॉटन में मंदी नहीं लगती है। MCX पे आ जाते हैं तो अभी हमने प्राइसेस को कंसोलिडेट होते हुए देखा 57 से लेकर 60,000 के बीच में। अराइवल प्रेशर की वजह से उम्मीद थी लोगों को बहुत बड़ा क्रैश आ जाएगा, बट मैंने पहले भी कहा था कि ये मुझे 56 56.5 के नीचे भी जाता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है, 60 100 के ऊपर भी, 61 के ऊपर भी जाता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। अब 20 नवंबर तक का मेरा वेट है, क्योंकि जो भी अराइवल का प्रेशर रहेगा वो 20 नवंबर तक रहेगा। उसके बाद आप देखेंगे मार्केट में अराइवल गायब है, डिमांड धीरे धीरे इंप्रूव होगी। जो प्राइसेस को 64 से 65,000 मिनिमम आप कंजर्वेटिवली पकड़ो, अगर एग्रेसिवली वेदर, डिमांड ये सब निकल के आता है तो 70 का भी भाव हम लोग फरवरी मार्च तक देख पाएंगे। तो कुल मिला के कॉटन काउंटर बहुत स्ट्रांग दिखाई दे रहा है।
लास्ट अगर हम सोयाबीन की बात करें तो सोयाबीन में क्रॉप को देखते हुए हमारा मानना था कि जब मैंने लास्ट टाइम में इंटरव्यू में कहा भी था कि 4500 के नीचे जाता हुआ दिख रहा है, तो हमने लगभग 4400 4450 का कुछ कुछ जगह पे हमने लो देखा है। बट अब मुझे लगता है कि स्टेबिलिटी बन चुकी है और मार्केट में एक सपोर्ट बना हुआ रहेगा। एकाएक जो अभी पिछले 15 दिनों में तेजी आई थी उसके बाद हो सकता है कि 50-100 रुपए की एक गिरावट आ जाए या कंसोलिडेशन आ जाए, बट कुल मिला के मुझे लगता है 5400 5500 तक का लेवल हम अगले 1.5-2 महीने में देखेंगे। कोई बड़ी मंदी एडिबल ऑयल कॉम्प्लेक्स में एज ऑफ now दिखाई नहीं दे रही है और इंडिया में तो फेस्टिव सीजन है अगले 6 महीने समझिए, तो ये कुल मिला के मुझे लगता है कि एडिबल में सोया भी सपोर्टेड रहेगा और कॉटन भी सपोर्टेड।
केडिया सरांनी आपल्याला आता जे काही प्रश्न आपल्या मनामध्ये होते की कापूस आणि सोयाबीन भावाचं काय होणार, सरांनी आपल्याला शेवटी सांगितलं की कापसाच्या भावामध्ये आपल्याला एक 5 ते 10 टक्क्यांपर्यंतची वाढ येणाऱ्या काही महिना दीड महिन्यामध्ये दिसू शकते. तर सोयाबीनचा भाव जसं आपण सुरुवात आधी पण सांगितलं होतं की एक 5,500 पर्यंत सोयाबीनचे रेट आपल्याला पुढच्या दीड ते 2 महिन्यांमध्ये दिसू शकतात. आता रेट त्या पातळीवर टिकतात की नाही हे बाजारातील फंडामेंटल्स आपल्याला सांगू शकतात. पण केडिया सरांनी आज आपल्याला वेळ दिला, आपल्या सगळ्या प्रश्नांची उत्तरं दिली, त्याबद्दल मी सरांचे आभार व्यक्त करतो. धन्यवाद सर.
धन्यवाद सर.